सो हाई वरोगन दोस्ताइब सो काफिर से एक नए वीडियो में सुभागते और आज हम लोग बात करने वाले हैं इंस्टाग्राम के एक नए फ्यूचर्स के बारे में इसका नाम है अचीवमेंट लोग अकसर करके कमेंट में बार बार ये चीज पूछते रहते हैं बाई हम जब भी को इंस्टाग्राम पर रिल्स वीडियो का अपलोड करते हैं तो वहाँ पर हमें अचीवमेंट मिलते हैं इसके बारे में वीडियो बनाई है आखिर अचीवमेंट क्या होता है इससे हमारे एकाउंट को क्या फाइदा होता है क्या नुकसान होता है, क्या से हमारे इस वीडियो वारेल होती है और यह कितने परकार के होते हैं और कौन सा चीवमेंट काँ पर काम करता है तो सब कुछ जानेंगे इस वीडियो में तो वीडियो बहुत ज़िदर इंटरस्टिंग होने वाला है आपने कुछ इस तरीकी का इंटरफेस आ जाता है अब गैस यहाँ पर होता कहा है जैसे ही हम को Instagram पर Reels वीडियो को अप्लोड करते हैं जिसे कि for example यहाँ पर मैं Reels वाले सेक्षिन में आ जाता हूं यहाँ पर मैं किसी भी एक Reels वीडियो पर क्लिक करता हूं जैसे कि for example Instagram पर हमने इस Reels वीडियो को अप्लोड किया तो जैसे हम Reels वीडियो को अप्लोड करते हैं तो वहाँ पर हमें चार अच्यूमेंट मिलते हैं आप वह अच्यूमेंट कहां पर दिखाए देते हैं जैसे ही कर सकते हैं तो यहाँ पर 3-लोड पर क्लिक करोगे उसके बाद यहाँ पर आपके सामने कुछ इस तरिखी का इंटरफेस आ जाता है अगोई यहा पर आपको कवें सारे वीडियो में तो गाई जैसे कि आप लोग को बदाई जैसे आप लोग इस्टाग्राम पर रील्स वीडियो को अप्लोड एंगर करने के तुरंत बाद वाहाँ पर आपको अच्छिवमेंट को ऑप्शन यह तो आप समझगे यहाँ पर बात करते हैं यह सभी achievement आपको कैसे मिलेंगे और इनकी मदद से आप अपने रिल्स वीडियो को कैसे वारेल कर सकते हो यह तो हम जानेंगी बट उससे पहले में एक एक करके इन achievement के बारे में आपको समझा देता हूँ आप इसका फायदा क्या होता है जैसा कि आप दिसको तो यहाँ पर लिखाए यू काइन अर्ण दिस अच्यूमेंट वाइश्पोर्टिंग ट्रेंड्स यूजिंग ए ट्रेंडिंग ओडियो और इट्रेंडियो और इसका मतलब यह एगी अब यहाँ पर बात करते हैं सेकेंड अच्यूमेंट की गईस सेकेंड नंबर पर आदा एक क्रेटिव इस्ट्रीक जो की मुझे इस रिल्स वीडियो को अप्लोड करने पर मिला है चली मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ जैसे आप पर आपके सामने कुछ इस तरीकी का इंटर आप एसे इंस्ट्राग्राम पर लगातार रिल्स वीडियो को अप्लोड करते रहोगे तो आपकी रिल एक्सप्लोड पेज में जाएगी तो इसका मतलब यह होता है बात करते हैं नेक्स्ट अच्यूमेंट की तो इसको मैं यहाँ पर बैक कर देता हूँ इसके बाद का जो बाद कि आन यहाँ पर लेगा यू आफ एञाँ पर लिए उसका मतलब क्या होता है वह आप समझ रहरा जीए देके इंस्ट्राग्राम में पहले क्या होता था कि आप लोग इस ने कोई ही रिट कर देंगे तो उसी स्टेकर लगा देतें मतलब की कापे सारे सीड़ी में लग सकते हो और भी काफी कुछ चीज़ें आप यूज कर सकते हो इससे आपकी रील और भी जद्धा अट्रेक्टिव बन जाती है और यह चीज़ भी आप लोगों को अच्छे से पता है अगर आपकी रील एट्रेक्टिव होते हैं तो उसके वारे में आप समझें कि यहां पर बात यहां भी आपको तब मिलता है जब कभी भी आप इंस्ट्राग्राम पर किसी साथ को लैप करते हो यह ज़ो सामने वाले बंद आई जिसके साथ आप को लैप कर रहे हो अगर वह एकसेट कर लेता है तो वही रिल्स उसके अपलोड पर भी अप्लोड हो जाती है और वो जएस आपको definitely मिल जाता है और यह चीज भी आप लोगों को बताए जिस किसी की साथ भी आप collab करते हो अगर उसके account की reach अच्छी खासी होती है उसकी face value होती है या फिर उसके account का content और आपके account का content same same होता है तो जैसा कि अभी मैंने आप लोगो इन चारो जुमेंट की बारे में बताया यह चारो के चारो जुमेंट आपको तब मिलेंगे जब भी आप इन चारो जुमेंट की condition को follow करोगे जैसे किसी ट्रेंट को follow करके वीडियो बनाना Instagram पर consistent होके Reels वीडियो को upload करना या फिर आपके कोई Reels वीडियो ऐसी है जिसमें आप poll create कर सकते हो या फिर sticker लगा सकते हो sticker लगाने के लाएगे तो आप मलब sticker लगाएगे और वह किसी से मंदेग साथ को लाप करी जो आपके जैसा content मनाता हो जिसके account के अच्छी खासी रीच हो ये सब करने से आपको इस अच्छी होमेंट मिलते हैं और आपके account को growth भी मिलते हैं और आपकी दीज वीडियो वारे लोना start हो जाती है जिससे आप Instagram पर अच्छी खासी growth कर सकते हो अगर आप लोग इस वीडियो को देखकर ये पता लगा सकते हैं कितने फ्लोल पर कितना पैसा देता है थैंस पूर वोचिंग